राधे राधे सभी को फ्रेंड ये यूपी प्लीस कोंशेबल वालों के लिए हिंदी का प्रिवीस एर कोशन से हैं यहां पे हम 37 कोशन देखने वाले हैं और आपको चेक करना है आप केतने कोशन ठीक कर पाते हैं सथीस में से तो आपका यहां से रिवीजन और टेस्ट हो जाएगा देखते हैं आपके इतना अच्छा स्कोर कर पा रहे हैं और आपको कोशिश करना है दस से बारा मिट के अंदर अंदर ये पूरा पेपर खतम करना है आपको चीक है और मैंने मोग टेस्ट और जीएस के रीज को सब्सक्राइब कर लेना प्लिक कर लेना ताकि आपके पास सब्सक्राइब को हैं पोंस्तर हैं हम जो भी अप्डेट डालते हैं और इस कोशन में आपको अनेक शब्दों के लिए एक शब्द प्रियोग करना है यहां पे लिखा गया है उपकार को मानेने वाला तो इसके एक शब्द क्या बनेएगा तो इसके लिए एक शब्द करतग ओप्שन फर्सट इसका राइधउनर होगा चलते हैं next question कोशलोमर 2 और यह question जो है कारक से आया हुआ है आपको वाक्य दिया गया है और रिखांकी पद में कौन सा कारक उप्योग किया गया आपको बताना है तो रिखांकी शब्द अगर आप पढ़ोगे बोतल में दूद बचा है तो रिखांकी शब्द में तो यह कौन सा कारक बनेगा यह बनेगा अध क्या आएका डैश के अंदर इस्कूल बस पांच मिनट में आएगी option second वाला राइट अंसर होगा चलते हैं next question कोशन में पांच है और इस question में आपको किरिया का भेध पैचानना है रवीद दिवार रंगने लगा है इस वाक्य में कौन सी किरिया यूस की गई है तो इस वाक्य के अंदर सहिं उतक किरिया यूस की गई है option fourth वाला राइट अनसर होगा चलते है next question कोशन में पांच है ठीक है, चलते हैं next question तरफ, question number 7 है और इस question में आपको इस्त्री लिंग बताना है कुमार का, तो कुमार का इस्त्री लिंग होता है कुमारीन, option second वालास का red answer होगा, चलते है next question तरफ, question number 8 है और इस question में आपको भाव बचन बताना है चुटिया का, तो चुटिया का भाव बचन होता है चुटिया option first वाला right answer होगा चलते हैं next question कोशन नो है important question है यह question जो है one which is से आया है आपको ध्यानप्रूवक क्रिपान में किस प्रकार का one which is होगा वो बताना है तो इसका जो right answer बनेगा वह option फॉर्थ वाला इस प्रकार से one which is होगा आपको ध्यान अखना है संदी विच्छेट से भी question आएंगे one which is से भी आएंगे तो आपको दोनों को ध्यान प्रूवक करना है चलते है next question कोशन ने तरफ separate उसका मैं available link दे दूँगा उसको देख लेना आपके विचेशन संबंदी सारे question complete हो जाएंगे यहां पर वाक्य क्या लिखा गया है इस परवत माला में बहुत उचे-उचे पाढ़ है तो यहां पर जो विचेशन की विशेशता बता रहा है वो है बहूत option second इसका राइटनसर होगा चलते हैं next question की तरफ question में 12 है और इस question में आपको सही विकल्प चुनना है दिए गए वाक्य के लिए और वाक्य क्या है सरुनाम का शाब्दिक अर्थ क्या होता है सर्म नाम का शाब्दिक अर्थ होता है सबका नाम option first वाला राइडंसर होगा चलते हैं next question तरफ question number 13 है और आपको बताना है गजानन मादव मुक्ति बोध जी दुवारा रचित रचना नहीं है तो इनके दुवारा जो रचित रचना नहीं है वो है अन्दा यूग option first वाला राइडंसर होगा चलते हैं next question तरफ question number 14 है और आपको बताना है पिर्थवी राज रासो किस लेग की रचना है तो पिर्थवी राज रासो चनवरदाई लेग की रचना है option first वाला राइडंसर होगा question number 15 है और आपको बताना है सत्यार्थ प्रकाश उपन्यास के लिखक का नाम क्या है सत्यार्थ प्रकाश उपन्यास के लिखक का नाम है द्यानंद सरस्वती option first वाला राइडंसर होगा question number 16 है important question है हिंदी सहित्य अकार्डमी की ओर से हर वर्ष शलाका सम्मान पुरस्कार किस छेत्र में दिया जाता है ये सम्मान जो है हिंदी को नई दिशा परदान करने के लिए दिया जाता है option 4 इसका red answer होगा चलते हैं next question तरफ question number 17 और यहां पे आपको गध्यांच दिया गया है इस गध्यांच को आपको ध्यान पुरुवक पढ़ना है और इसके अधार पे आपसे 5 प्रशन पूछ जाएंगे उनका अंसर दिना है तो यहां पे आप प्रशन देख सकते हो प्रेशन नंबर 17 है और ये प्रेशन जो है गध्यांज पर अदारीत है तो यह वारी गध्यांज को ध्यांज पर पढ़ लेना उसके बाद ही अंसर करना है आपको यहां पर आपको रेटंसर पतातden हो क्या होगा यहां पर रेटंसर होगा ऑप्शन ध्रडवाला हल्के वहानों का परियोग होने लगा कोशेमेर टारा है और इसका रेटंसर है आप स्थियाण प्रूब है गध्यांज पढ़ने है और उननी के अदार पर ये अंसर करना है चीक है, next question देख लेते हैं कोश्रमर 19 है और इसका रेटनसर है option first वाला भारी और बड़ा वहन कोश्रमर 20 है और इसका रेटनसर है option first वाला 4 कोश्रमर 21 है और इसका रेटनसर है option third आर्थिक इस्तती तो आपको गद्यांश ध्यानप्रोव पढ़ना है उसके अधार पे 5 परशन पूछे जाएंगे उनको आपको करना है फिरी के नमबर होंगे वस आपको ध्यानप्रोव गद्यांश पढ़ना है चीक है, चलते हैं next question देख लेटनसर है और यहाँ पे आपको अलंकार बताना है इस पद्ये के अंदर कौन सा अलंकार यूज किया गया है पद्ये क्या है, रगुपति रागव, राजा राम तो इसके अंदर अनुप्राज, अलंकार यूज किया गया है option फर्स्ट वाला राइडनसर होगा चलते हैं next question देख लेटने तरफ, question नमबर 23 है option second इसका राइडनसर होगा चलते हैं next question देख लेटने तरफ, question नमबर 24 है और इस question में आपको अशुद वाक्य का शुद रूप बताना है यहाँ पे वाक्य लिखा गया है, घूमना सुबा अच्छा है तो इसके लिए शुद वाक्य क्या होगा सुबा गोमना अच्छा है, option fourth वाला राइडनसर होगा चलते हैं next question देख लेटने तरफ, question 25 है important question mark कर लेना, आपको बताना है चंद के परतेक चरंड में कितनी मात्राइं है यहाँ पे एक चंद लिखा गया है और आपको बताना है इसके परतेक चरंड में कितनी मात्राइं है वो आपको बताना है, तो इसका राइडनसर क्या है option first वाला है, पंदरा से तेरा के करम में 28 option first इसका राइडनसर होगा important है आपको ध्यान रखना है यह भी चलते हैं next question के तरफ, question 26 है और इस question में आपको मुहावरे का सही अर्थ बताना है अंक भरना, इस मुहावरे का क्या अर्थ होगा गले लगाना, option second इसका राइडनसर होगा चलते हैं next question तरफ, question 27 है और इस question में आपको बताना है संयोग और वियोग किस रस के रूप है संयोग और वियोग जो है शंगार रस के रूप है option थर्ड वालास का रेडंसर होगा चलते हैं next question तरफ question में 20 है और इस question में आपको एक वाक्य दिया गया है इसका करम वाच्चे क्या होगा आपको बताना है वाक्य क्या है पिता जी पत्र पढ़ रहे है तो इसका करम वाच्चे क्या होगा इसका करम वाच्चे होगा पिता जी के दुआरा पत्र पढ़ा जा रहा है option थर्ड वाला चलते हैं next question तरफ question में 29 है और इस question में आपको बताना है योजग चिन का सही उधारन कौन सा है दिये गए विकल्पों में तो योजग चिन आपको पता होने चे क्या सा होता है योजग चिन कुछ इस प्रकार से लगता है अगर आप विकल्प देखोगे पहले वाला और तीसरे वाला इसके अंदर योजग चिन का उप्योग किया गया है पर सही तरीके से विकल्प एक के अंदर यूज़ किया गया है विकल्प तीन में नहीं तो इस प्रकार इसका अंसर फर्स्ट वाला होगा चलते हैं नेक्स कोशन तरफ कोशन मरे तीस है और इस कोशन में आपको समाथ विग्रह करना है सब्द सिंदू का तो सब्द सिंदू का समाथ विग्रह होता है साथ सिंदूों का समू ओप्शन थर्ड वाला राइडन सर होगा चलते हैं नेक्स कोशन तरफ कोशन मरे तीस है और यहाँ पर आपको प्राईब वाज़िस सब्द बताना है पत्तर का तो पत्तर का प्राइब वज़ सब्त होता है पाशान option फर्स्ट वाला राइडंसर होगा चलते हैं next question तरफ question 32 है और ये question जो है उपसर्ग से आया हुआ है आपको यहाँ पे वो वाला विकल्प chain करना है जो उपसर्ग से नहीं बना है तो इसका राइडंसर है option fourth वाला दिखावा दिखावा शब्द जो है उपसर्ग से नहीं बना हुआ है हमेशा उपसर्ग आगे लगते हैं और प्रत्य पीछे लगते हैं तो आपको ध्यान फुवक उपसर्ग और प्रत्य पढ़ लेना चीक है चलते हैं next question तरफ question number 33 है और इस question में आपको विपरीत अर्थ बताना है सूर्थ का तो सूर्थ का विपरीत अर्थ होता है परमार्थ option first वाला राइडंसर होगा चलते है next question कोशन में 34 है और ये question जो है प्रत्य से रह वा है आपको बताना है कौन से अवल विकल्प में प्रत्य का उप्योग किया गया है तो वो है option third वाला जादूगर में प्रत्य का उप्योग किया गया है तो आपको उपसर प्रत्य पढ़ लेना वासे question आएंगे चलते हैं next question तरफ कोशन में 34 है और ये question जो है संदी विचेद से आया हुआ है आपको बताना है अत्य अधिक का संदी विचेद क्या होगा तो अत्य अधिक का संदी विचेद होगा अती जमा अधिक option second इसका रेडंसर होगा चलते हैं next question तरफ question में 36 है और ये question जो है समासिक युगमपद से आया हुआ है यहाँ पर आपको अचार के लिए सबसे उचित समासिक युगमपद का चैन करना है तो इसका रेडंसर होगा विचार option second इसका रेडंसर होगा चलते हैं next question तरफ question में 37 है और इसमें आपको बताना है समान अर्थ दुविदा के लिए समान अर्थ क्या होगा तो दुविदा के लिए समान अर्थ होगा धर्म संकर option first वालस का रेडंसर होगा चीक है तो फ़र्ण हमने यहाँ पर 37 question देख लिए हैं अब आपको कम दिन बचे हैं ठीक है तो प्रैक्टिस जमके करने हैं आपको इसी पकार समें और वीडियो लेके आते रहेंगे जहां पर मॉक्टेस लगाने वाले हैं ताकि आपकी प्रिपेशन बहतर होती रहें तो चैनल को सब्सक्राइब क्लिक कर लिए ना ताकि आपके पास सब्सक्